Welcome my dear friends. आज हम गोल्ड लीफ Electroscope से थर्ड सेशन की शुरुआत कर रहे हैं। आपको पता ही है कि चार्ज दो टाइप के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। अब हम कोई ऑब्जेक्ट पे अगर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज है तो हम पहचाने कैसे कि भाई यहाँ पे पॉजिटिव ही चार्ज है या फिर यहाँ पे नेगेटिव चार्ज ही है, और उसका रफली मुझे एस्टिमेशन करना हो कि भाई कितना चार्ज कैरी कर रहा है ये बॉडी, तो with the help of gold leaf Electroscope आप वो डिटेक्ट कर सकते हैं, उसे आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं। तो गोल्ड लीफ Electroscope में होता क्या है, तो एक, अ, वर्टिकल मेटल रोड्स होता है, रोड होता है which is housed in a box of glass window. अब यहाँ पे उसके एक एंड पे मेटल नॉब होता है और दूसरे एंड पे क्या होते हैं, गोल्ड लीव्स होते हैं। अब जब भी कोई चार्ज्ड ऑब्जेक्ट को हम मेटल नॉब्स के साथ अगर टच करते हैं तो आपको एक वर्च्यू मालूम ही है, आगे भी मैंने पढ़ाया है कि मेटल क्या करता है कि उसका जो चार्ज होता है वो ट्रांसफ़र कर सकता है, उसका ये वर्च्यू होता है। और इंसुलेटर पे चार्ज जहाँ भी, भी रखोगे वहीं पे ही रहेगा। तो यहाँ से जो ये चार्ज्ड बॉडी है वहाँ से चार्ज मेटल नॉब के थ्रू गोल्ड लीव्स पे आ जाएगा। अब गोल्ड लीव्स पे सिमिलर चार्ज होने के वजह से ये दोनों लीव्स एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और ये जो लीव है वो डाइवर्ज होगा। तो द डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस, क्या degree of divergence is an indicator of the amount of charge. जितना ज़्यादा डाइवर्जेंस आपको मिलेगा उतना ज़्यादा हमारा जो बॉडी है वो चार्ज कैरी करेगा, हम ऐसा बोल सकते हैं। अब सिंपल Electroscope के बारे में हम जानेंगे। सिंपल Electroscope में होता क्या है, तो आपको एक अराउंड 20 सेंटीमीटर की लेंथ का एक एल्यूमिनियम रोड लेना है which is pass through the cork. एक कॉर्क लेके उसमें से आपको एक होल बनाना है और ये जो ग्लास रोड है, सॉरी ये जो एल्यूमिनियम का रोड है उसे वहाँ से पास करना है कि अराउंड 5 सेंटीमीटर जितनी वर्टिकल हाइट वो बाहर रहे।
अब एक एंड पे हमें एक एल्यूमिनियम का ही बॉल यहाँ पे हमें रखना है और दूसरा जो एंड है वहाँ पे कट एंड है, यहाँ पे क्या है, कट रखा हुआ है, फ्रॉम विच हमें एल्यूमिनियम फॉइल रखनी है। अब ये जो एल्यूमिनियम फॉइल होती है उसकी लेंथ अराउंड हमें सिक्स सेंटीमीटर के करीब रखनी होगी। ये जो एल्यूमिनियम की फॉइल है वो ये कट में हमने रखी हुई है, ऐसे चिपकाई हुई है। अब जानते हैं कि एल्यूमिनियम की फॉइल के बारे में भी हम जानते हैं कि कैसे आप मेज़र कर सकते हो चार्ज। ये आपको मैंने यहाँ पे फिगर ए में आप देख सकते हो कि एक एल्यूमिनियम फॉइल हमने रखी हुई है। यहाँ बीच में से आपको एक मार्क करना है और इसे फोल्ड करना है। फिर से आप क्या करो कि इसे स्ट्रेच करो, सीधी करो और उस पर आयरनिंग आप उसको प्रेस करो, with the help of iron आप उसे प्रेस करो। अब फिर से आप उसे मोड़ो तो आप देख सकोगे कि ये दोनों जो लीव्स है ना एल्यूमिनियम फॉइल के, वो रिपेल कर रहे हैं। तो क्यों ऐसा हुआ? इनिशियली तो ऐसा नहीं था। तो in the process of ironing ये जो स्ट्रिप्स है, ये दोनों, सॉरी, ये जो स्ट्रिप है उसके दोनों लीव्स ये सेम चार्ज इधर पॉजिटिव या नेगेटिव वो कैरी करेंगे। एंड फॉर दैट आपको पता चलेगा ये दोनों क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। अब यहाँ पे एक पेपर स्केल भी हमने रखी हुई है। ये पेपर स्केल क्या मेज़र करती है, distance between the two leaves. अब कैसे हम मेज़र कर सकते हैं चार्ज, वो एक कैलकुलेशन के थ्रू हम जान सकते हैं। देखिए, आपको पता ही है कि ये जो डाइवर्जेंस है, ये जो डाइवर्जेंस है, it is dependent on the charge of the body. कि जो चार्ज बॉडी थी कि वहाँ से ही ये चार्ज ट्रांसफ़र होके कहाँ पे आया है, लीव्स पे। तो divergence D is linearly proportional to the amount of charge carried by that object. यहाँ पे हम प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट सी ऐड करते हैं। अब फर्स्ट हमें क्या करना है, तो पहले हमें ऐसा करना है कि एक नॉन चार्ज्ड ऑब्जेक्ट उसको टच करवाना है ये मेटल नॉब के साथ। तो Q non आपने वहाँ पे टच करवाया। अब with the help of paper scale आप क्या मेज़र कर लीजिए, डाइवर्जेंस। चलिए ये इक्वेशन वन में आप, इक्वेशन वन में आप इसे सब्सटीट्यूट कीजिए तो आपको क्या मिलेगा, वैल्यू ऑफ सी मिल जाएगी। अब आपको क्या करना है कि जिसे भी, जो भी बॉडी चार्ज कैरी कर रही है, अननोन चार्ज है, उसे अगर आपको फाइंड करना है, फिर से उसे आप नोब के साथ टच करवाइए और टच करवाने के बाद आपको डी मेज़र करना होगा with the help of paper scale. दूसरा कांस्टेंट आपको मालूम ही है, आपको कांस्टेंट अभी मालूम हो गया है, तो with the, with the help of this equation you can find unknown charge exist on that body. तो मैं आपको एक एनिमेशन दिखा रहा हूँ कि कैसे ये काम करता है, कैसे पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी या नेगेटिवली चार्ज बॉडी को भी आप जान सकते हो। तो ये आप एनिमेशन के जरिए देखिए।
The gold leaf electroscope. The gold leaf electroscope consists of a brass rod with a brass disc at its top and with two gold leaves, strips of cut metal foil at the other end. The rod is inserted through a rubber or plastic stopper into a glass container. The tin foil inside and the wooden base make the electroscope more effective. Uses of the gold leaf electroscope: to detect and measure the charge on a body. The body to be tested is touched to the brass disc of an uncharged electroscope. If the body is charged, the leaves of the electroscope diverge. The amount of divergence of the leaves is a measure of the amount of charge on the body. To find the nature of charge on a body. For this, it is first necessary to charge the electroscope positively or negatively. This is done by touching the brass disc of the electroscope with a positively or negatively charged body. The leaves acquire the same charge as on the charged body and diverge. Let us assume that the electroscope is negatively charged. Now, bring the body to be tested close to the brass disc of the electroscope. If the divergence of the leaves increases, it has the same charge as the electroscope. That is negative in this case.
If the divergence of the leaves decreases, it has the opposite charge as on the electroscope, that is, positive charge in this case.
Dear friends, now let's start with Coulomb's law in scalar form. In 1785, Charles Augustin Coulomb experimentally <clears throat> derived Coulomb's law with the help of torsional balance experiment. जो टॉर्शन बैलेंस एक्सपेरिमेंट है, ऐसा ही एक्सपेरिमेंट आपने पढ़ा हुआ है कैवेंडिश का एक्सपेरिमेंट इन ग्रेविटेशन। तो उसके बारे में हमें ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो प्रिंसिपल है वो दोनों सेम है। किसका? कैवेंडिश के जो एक्सपेरिमेंट था और ये जो कूलम का टॉर्शन बैलेंस एक्सपेरिमेंट है, दोनों का जो प्रिंसिपल है वो सेम ही है। अब ये Coulomb's law which is very fundamental law और basic law of electrostatic, it states that force of attraction और repulsion between two stationary point charges, कौन से चार्ज होने चाहिए? Two stationary point charges is directly proportional to, to the product of magnitude, product of magnitude of the two charges. जो चार्जेस होते हैं उसके जो मैग्नीट्यूड होते हैं उसके प्रोडक्ट के लीनियरली ये प्रोपोर्शनल होगा and inversely proportional to the square of the distance between them. This force acts along the line joining the two charges. तो ये फोर्स जो दोनों चार्ज है उस, उसको ज्वाइन करती हुई लाइन पे ही लाई होगा। तो सपोज एज्यूम करो Q1 and Q2, there are two point charges and they are stationary charges. यहाँ पे स्टेशनरी चार्जेस बोलने का मतलब ये है कि हम सिर्फ और सिर्फ अभी इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ रहे हैं। अगर ये जो चार्ज मूव होगा तो which produces current and due to current there exist magnetic field. वो क्या प्रोड्यूस करेगा? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो अगर मूविंग चार्ज है तो वो क्या करेगा? वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। स्टेशनरी चार्ज है वो क्या प्रोड्यूस करेगा? तो फिर से हम देख लेते हैं। Stationary charge produces electric field, moving charge, in other words current, electric current produces magnetic field.
And third one, oscillating charge. जब चार्ज ऑसिलेट करेगा ना, then it produces both magnetic field as well as electric field. और ये जो फेनोमेनन है ना, इसे हम बोलेंगे प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो फिर से stationary charge produces electric field, moving charge produces magnetic field, and oscillating charge which produces electromagnetic waves. तो यहाँ पे Coulomb's law में क्या हमें ध्यान में रखना है कि ये दोनों, जो दोनों चार्ज है वो must be point charge and remain stationary. Suppose हम एज्यूम करते हैं कि उसे हमने वैक्यूम या फ्री स्पेस में रखा हुआ है, फ्री स्पेस बोलो या फिर आप वैक्यूम बोलो। If two point charges Q1 and Q2 are separated by distance R1 in vacuum, then the force F of attraction or repulsion between them is such that, तो हमने क्या पढ़ा, ये लॉ क्या कहता है, force is directly proportional to the magnitude of magnitudes of the two charges, and second, force is propor-, inversely proportional to the square of the distance between them. तो उन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, स्मॉल r है, तो F is proportional to 1 upon r square. Let's combine these two proportionalities. Then we get F is proportional to Q1 Q2 divided by R square. F is equal to K Q1 Q2 divided by R square. जब भी प्रोपोर्शनलिटी को, अ, का जो प्रोपोर्शनलिटी का साइन जाता है, कोई ना कोई कांस्टेंट हमें यहाँ पे रखना पड़ता है। तो ये K क्या है, where K is a constant of proportionality called electrostatic force constant. इसे हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कांस्टेंट और Coulomb's constant for free space, ऐसा भी बोलेंगे क्या, Coulomb's constant for free space. Now the value of K depends on first nature of medium, यानी कि यहाँ पे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट G जैसा नहीं है। G does not depends on the any property of medium, G remains constant. तो यहाँ पे K ये किस पे डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ मीडियम पे डिपेंड करेगा। Second one, System of units chosen to measure F, Q1, Q2 and R. System of units जो हमने चूज करी है उस पर ये डिपेंड करेगा। For the two charges located in free space and SI units, हमें K की वैल्यू क्या मिलेगी? तो हमें K की वैल्यू मिलेगी nine into ten raise to nine newton metre square coulomb raise to minus two. तो यहाँ पे ध्यान में रखने की बात है कौन सी वाली, कि यहाँ पे मैंने K लिखा हुआ है one upon four pi epsilon naught. अब आप परेशान होंगे कि एप्सिलॉन नॉट क्या है। तो epsilon naught is a electrical property carried by any medium. कोई भी मीडियम हम जानते हैं कि उसकी बेसिक प्रॉपर्टीज़ होती है, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ होती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ होती है। तो, तो एप्सिलॉन नॉट क्या है? तो क्या epsilon naught is a electrical property which is, uh, known as permittivity. क्या बोलेंगे हम? परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। अब ये परमिटिविटी एक्चुअली क्या है, क्या है परमिटिविटी क्या है? तो permittivity is a electrical property of medium. कोई मीडियम इलेक्ट्रिक, अ, इफेक्ट्स के प्रति वो कितना संवेदनशील है, यानी कि वो कितना, अ, इलेक्ट्रिक प्रॉपर, इलेक्ट्रिक, अ, जो इफेक्ट्स है वो कितना कैरी कर सकेगा, उसके रिलेटेड ये जो, अ, प्रॉपर्टी है उसे हम बोलेंगे परमिटिविटी। जिसकी परमिटिविटी हायर होगी वो क्या बोला जाएगा, उसका इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिक इफेक्ट्स के प्रति जो संवेदनशीलता होगी वो कम होगी। और जिसकी परमिटिविटी हाई होगी, जिसकी परमिटिविटी क्या होगी, हाई होगी, वो उसकी इलेक्ट्रिकल फील्ड की और जो उसका वर्च्यू होगा वो ज़्यादा होगा, जिसके बारे में आगे हम पढ़ेंगे। लेकिन अभी आपको सिर्फ और सिर्फ इतना ही जानना है कि permittivity is a electrical property of given medium. इसके बारे में हम सेकंड चैप्टर में ढेर सारी उसके, उसका डिस्कशन करेंगे। लेकिन एक बात पक्की याद रख लो, मीडियम चेंज होगा, परमिटिविटी चेंज होगी, क्योंकि मीडियम चेंज होगा उसकी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी भी चेंज होगी। तो with the change of medium electric property, uh, its electric property is also change, यानी कि परमिटिविटी भी चेंज होगी। अब परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, उसका वैल्यू क्या होगा? 8.854 into ten raise to minus twelve coulomb square newton inverse metre raise to minus two.
यानी कि हमारा इक्वेशन कूलम लॉ का इक्वेशन हम अब इसी फॉर्म में लिखेंगे। कौन सा form? F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. Dear students, let's talk about unit of charges. तो चार्ज के यूनिट क्या है? तो क्या ऐसा यूनिट चार्ज का है कूलम। अब वन कूलम चार्ज क्या होता है, वन कूलम चार्ज की डेफिनेशन क्या है? तो मोस्टली आप लोग यही डेफिनेशन लिखते हो कि जो गलत डेफिनेशन है। आप क्या लिखते हो कि one coulomb is a charge that passing perpendicularly through any cross-sectional area of 1 ampere current carrying wire in 1 second. यानी कि 1 एम्पियर करंट कैरिंग एक वायर ले लीजिए आप, तो उसके जो भी क्रॉस सेक्शन आपको दिखाई देगा वो क्रॉस सेक्शन में से 1 सेकंड में जितना भी चार्ज परपेंडिकुलरली जो भी पास होगा उसका जो अमाउंट मिलेगा उसको आप, उसको आप क्या बोलोगे, 1 कूलम। लेकिन ये गलत डेफिनेशन है। कूलम ने 1 कूलम की जो डेफिनेशन दी थी वो एक्चुअली क्या थी, तो वो डेफिनेशन हमारा इक्वेशन नंबर 1 से हमें, हमें मिलेगी। तो क्या है वो डेफिनेशन? तो पहले डेफिनेशन से पहले थोड़ा हम डेरिवेशन करते हैं कि suppose in equation number 1 if you take Q1 is equal to Q2 is equal to 1 coulomb and distance between them is equal to 1 meter, यानी कि दोनों charges they are separated by 1 meter in vacuum और free space, क्योंकि परमिटिविटी के तौर पे मैंने क्या लिया हुआ है, एप्सिलॉन नॉट। तो अब सभी वैल्यू अगर आप सब्सटीट्यूट करते हो इक्वेशन 1 में तो आपको क्या मिलेगा, F is equal to small k is equal to 9 into ten raised to 9 newton. तो with the help of this derivation we can write definition of 1 coulomb. हम क्या बोलेंगे 1 कूलम को? तो 1 coulomb is that amount of charge that repels an equal and similar charge with a force of 9 into 10 raised to 9 Newton when placed in vacuum at distance of 1 meter.
फिर से क्या, 1 coulomb is that amount of charge that repels an equal and similar charge with a force of 9 into 10 raised to 9 Newton when placed in vacuum at a distance of 1 meter. तो ये हो गया हमारा 1 कूलम का डेफिनेशन। सेकंड, ये जो एक यूनिट है उसका सी जी एस यूनिट है, C G S unit electric charge का, जिसे हम E S U of charge, electrostatic unit of charge ऐसा बोलते हैं, और स्टेट कूलम भी हम ऐसा बोलते हैं। तो 1 ई एस यू चार्ज क्या होता है? तो सपोज कर लो कि दोनों के बीच का डिस्टेंस, ये दोनों जो चार्ज है they are separated by distance of 1 centimetre, and if force between them is equal to 1 dyne, then the charge carried out by each particle is known as 1 stat coulomb. यानी कि डेफिनेशन आप सिमिलरली आप लिख सकते हो, आपको ये 1 ई एस यू की डेफिनेशन याद रखने की नहीं है, हाँ, लेकिन पक्का 1 कूलम की डेफिनेशन आपको लर्न करनी ही पड़ेगी, वो भी सही वाली, वो गलत वाली नहीं। I is equal to Q by T, जो टेंथ का जो हमारा इक्वेशन था उसके हिसाब से आपको लर्न नहीं करनी। तो क्या है 1 स्टेट कूलम की डेफिनेशन क्या है? तो कि 1 E S U of charge और 1 stat coulomb is that charge which repels an identical charge in vacuum at a distance of 1 centimeter. यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा? 1 centimeter from it with a force of 1 dyne. चलिए, तो ये एक रिलेशन है, वो आपको जे डबल ई नीट के लिए प्रिपेयर करना ही पड़ेगा। क्या रिलेशन है? 1 coulomb is equal to 3 into ten raise to nine stat coulomb. कई एमसीक्यू आपको ऐसे दिए गए होंगे कि जहाँ पे आप स्टेट कूलम में वहाँ पे चार्ज लिखा हुआ होगा, उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा कहाँ पे? कूलम में। तो 1 स्टेट कूलम और कूलम का रिलेशनशिप आपको याद रखना है। 1 coulomb is equal to 3 into ten raise to nine stat coulomb और 3 into ten raise to nine E S U of charge. चलिए, तो ये आपको पता चल गया। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट, ये आपको लर्न न करो तो भी चलेगा, लेकिन अभी मौसम चल रहा है यूनिट्स का, तो फिर चार्ज को भी ऐसा लगे कि भाई मेरे सभी यूनिट उन्होंने डिस्क्राइब कर दिए, इसी वजह से थर्ड वन भी मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ। क्या है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट यानी कि हम जब भी आप मैग्नेटिज्म पढ़ोगे तब E M U of charge ऐसा आपको अब आने वाला नहीं है, फिर भी आपको ऐसा दिखाई देगा। तो in electromagnetic CGS system the unit of charge is AB coulomb और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट ऑफ चार्ज, यानी कि EMU of charge. उसकी कोई डेफिनेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या लर्न करना है कि 1 coulomb is equal to one by ten A B coulomb और one by ten E M U of charge. तो आपको ये टॉपिक में आपको 1 कूलम की डेफिनेशन कंप्लीटली लर्न करनी है। Dear friends, let's know about relative permittivity और dielectric constant of given medium. I already told you that permittivity is an electric property of given medium. Means अगर मीडियम चेंज होता है परमिटिविटी चेंज होता है, और अगर परमिटिविटी चेंज होता है तो अकॉर्डिंग टू Coulomb's law दो इलेक्ट्रिक चार्जेस के बीच का फोर्स भी वेरी करता है। तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट से अलग एक कांस्टेंट हमें मिलता है स्मॉल के, जिसे हम कूलम्स कांस्टेंट भी बोलते हैं। तो ये कूलम का कांस्टेंट वेरी होता है, लेकिन ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी वेरी होता नहीं है। तो अब रिलेटिव परमिटिविटी क्या है, तो आपको मालूम ही है। रिलेटिव डेंसिटी क्या है, तो कि density of a substance divided by density of a water at 4 degree Celsius temperature. तो रिलेटिव ये वर्ड जब भी आता है तो हम क्या सोचते हैं कि कुछ रेशियो होगा या फिर सब्सट्रैक्शन होगा, तो यहाँ पे रेशियो की बात है। तो डेफिनेशन क्या है परमिटिविटी की, वो हम देखते हैं। The ratio of permittivity of medium to the permittivity of free space is called relative permittivity और dielectric constant of the given medium. ये जो यहाँ पे एक वर्ड यूज करा है मैंने डाइइलेक्ट्रिक, तो dielectric means insulator, non conductor. Actually वो इंसुलेटर और, अ, कंडक्टर के बीच में आता है, जिसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम सेकंड चैप्टर में जानेंगे। तो इक्वेशन आप याद रख लो, एप्सिलॉन आर और K is equal to epsilon upon epsilon naught. इसे हम क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन।
चलिए अब वैक्यूम के लिए अगर मुझे Dielectric Constant निकालना है तो वैक्यूम की परमिटिविटी क्या होगी? तो permittivity of vacuum is equal to epsilon naught, यानी कि epsilon upon epsilon naught is equal to 1, therefore K is equal to 1। अब फॉर इंसुलेटर, इंसुलेटर के बारे में हम जानते हैं और डाइलेक्ट्रिक्स आप ऐसा भी लिख सकते हो। तो डाइलेक्ट्रिक के बारे में हम जानते हैं कि वहाँ पे भी एटॉमिक स्ट्रक्चर तो होगा ही होगा। जहाँ जहाँ एटम आया न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स लाया, यानी कि कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिक इफेक्ट्स लाया। तो जो हमारा फ्री स्पेस और वैक्यूम है उससे ज़्यादा उसकी परमिटिविटी हमें मिलेगी। ये अभी याद रख लो, सेकंड चैप्टर में हम डिराइव करेंगे। बुक में नहीं दिया हुआ है फिर भी मैं आपको डिराइव करके दूंगा क्योंकि वो आपके एंट्रेंस के लिए नेसेसरी है। तो आप क्या याद रखो कि परमिटिविटी ऑफ अ मीडियम यानी कि insulators is always greater than to that of permittivity of a vacuum और फ्री स्पेस, यानी कि उसका रेशियो अगर आप निकालोगे एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट तो वो ग्रेटर देन 1 होगा, यानी कि के इज ग्रेटर देन 1 मिलेगा। वैसे ही कंडक्टर, ये सबसे बढ़िया है। कंडक्टर की जहाँ पे चार्ज स्टेशनरी रह ही नहीं सकता, वो मोशन में ही आ जाता है, तो यानी कि यहाँ पे परमिटिविटी क्या होगी? इनफाइनाइट। तो epsilon upon epsilon naught is equal to infinite, यानी कि के इज इक्वल टू क्या मिलेगा आपको? इनफाइनाइट। अब यहाँ पे दो पॉइंट्स हमें याद रखने हैं कि when a material medium of dielectric constant capital K is placed between the charges, the force between them becomes 1 by K times the original force in vacuum. फिर से क्या करने को बोला है कि अगर हमने Dielectric Constant K, जिसका Dielectric Constant K है, ऐसा एक मीडियम और एक मटेरियल हमने इंट्रोड्यूस किया बिटवीन द टू चार्जेस, तो अब जो फोर्स होगा वो जो वैक्यूम में फोर्स था उसका 1 बाई के टाइम्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 1 बाई के टाइम्स ये फोर्स आपको मिलेगा।
चलिए उसका प्रूफ देते हैं हम। तो सपोज कीजिए कि when two stationary point charges placed in vacuum, then vacuum की परमिटिविटी आप जानते हो कितनी होगी, एप्सिलॉन नॉट। तो एफ वैक्यूम आपको मिलेगा one upon four pi epsilon naught into Q one by Q two divided by R square. चलिए, ये वैक्यूम का फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और कुलम्बियन फोर्स, हम इसे कुलम्बियन फोर्स भी बोल सकते हैं, वो हमने निकाला। अब when two stationary point charge is placed in given medium of dielectric constant capital K, और परमिटिविटी उसकी क्या है, तो उसकी परमिटिविटी एप्सिलॉन है। तो याद रखिए आपको करना कुछ नहीं है, जो Coulomb's law का इक्वेशन था यहाँ पे सिर्फ एक चेंज आएगा, इंस्टेड ऑफ एप्सिलॉन नॉट आप क्या इंट्रोड्यूस करोगे वहाँ पे एप्सिलॉन, बाकी पॉइंट चार्जेस सेम है, डिस्टेंस भी हमारा सेम ही है। तो अब F medium is equal to one upon four pi epsilon into Q one by Q one Q two divided by R square. चलिए, by taking ratio of two to one, हम टू का वन के साथ डिवीज़न करेंगे तो हम F medium divided by F vacuum is equal to one upon four pi epsilon Q one Q two by R square, one upon four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. तो after simplification we get epsilon naught divided by epsilon. Numerator का एप्सिलॉन नॉट मैं डिनोमिनेटर में ले जाता हूँ, तो इसे हम ऐसे लिखते हैं, और epsilon upon epsilon naught is equal to capital K, so we can get one by K. So last we derived that F medium is equal to F vacuum divided by K. तो ये नोट हमें क्या सजेस्ट करता है कि सपोज इन वैक्यूम आपने दो चार्ज लिए हुए Q one and Q two, and दोनों के बीच का डिस्टेंस सपोज कर लो टेन मीटर है, तो दोनों के बीच का जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और कुलम्बियन फोर्स है, सपोज मैंने दोनों पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे लिए हैं, तो रिपल्सिव फोर्स कितना मिलता है सपोज कर लो हंड्रेड न्यूटन ऑफ। अब आपको करना है medium of dielectric constant four, दोनों चार्ज इतने ही डिस्टेंस पे आपको रखने हैं। तो यहाँ पे ये दोनों के बीच का जो मीडियम का फोर्स मिलेगा वो मीडियम का फोर्स कितना मिलेगा, तो क्या वैक्यूम के जो फोर्स था hundred newton divided by dielectric constant four, तो ट्वेंटी फाइव न्यूटन हो जाएगा।
चलिए मैं एक दूसरा क्वेश्चन आपको पूछता हूँ। अगर दोनों के बीच मैंने मेटल स्ट्रिप, दोनों को मैं, मैंने मेटल स्ट्रिप से ज्वाइन कर दिया, अब क्या होगा? तो for metal K is equal to infinite, hundred divided by infinite, four zero हो जाएगा। यानी कि मेटल की सरफेस पे ये दोनों स्टेशनरी रह नहीं सकते, वो कुछ ना कुछ मोशन में आ जाते हैं। तो यहाँ पे हम ऐसा देखेंगे, अगर दोनों के बीच का पूरा मीडियम मैंने कौन सा वाला कर दिया, कंडक्टिंग मीडियम कर दिया, तो फोर्स ज़ीरो होता है, हो जाएगा। लेकिन अगर Dielectric Constant मैंने फोर रखा हुआ है तो फोर्स जो स्पेस में लग रहा था उससे तो कम ही होगा, कितना होगा, तो वो फोर्थ पार्ट का हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव न्यूटन। अब जे डबल ई नीट के अकॉर्डिंग हम सोचते हैं कि अगर मुझे जो फोर्स हंड्रेड न्यूटन स्पेस में था वही फोर्स मुझे मीडियम में चाहिए, तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा? सोचिए अब मैं क्या बोल रहा हूँ। हंड्रेड न्यूटन फोर्स जो अभी वैक्यूम में या फ्री स्पेस में लग रहा था, उतना ही फोर्स मुझे चाहिए मीडियम में। अगर डिस्टेंस इतना ही रखेंगे टेन मीटर टेन मीटर, तो फोर्स ट्वेंटी फाइव न्यूटन हो जाता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, बस उसके बारे में ही हमारा दूसरा नोट है कि पढ़िए आप, electric force between two stationary point charges Q1 and Q2 separated by distance R naught. कितना डिस्टेंस मैंने दिया हुआ है, are not is F. यानी कि अगर वैक्यूम में दो पॉइंट चार्ज है तो उनके बीच का force R sorry capital F है, दोनों के बीच का डिस्टेंस are not है। If same force is exerted between them in medium of dielectric constant capital K, अगर सही सेम फोर्स डाइलेक्ट्रिक मीडियम में लग रहा है तो then distance between them is, is reduced to R zero by root K. तो मैंने क्या करा कि फोर्स सेम ही रहा। अगर डिस्टेंस सेम ही रखते हैं तो आपको मालूम ही है फोर्स कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है तो वो भी हमें सोचना है कि भाई वो Dielectric Constant होने की वजह से परमिटिविटी ज़्यादा हो गई तो फोर्स कम हो गया। अब हमें जो फ्री स्पेस में फोर्स था उतना ही फोर्स हमें चाहिए, कहाँ पे चाहिए, मीडियम में चाहिए।
लेकिन मीडियम में तो परमिटिविटी इंक्रीज हो जाती है तो फोर्स डिक्रीज हो जाएगा। तो फोर्स सेम रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो let's start with our equations. तो पहले आप देखिए कि वैक्यूम में परमिटिविटी एप्सिलॉन नॉट है, डिस्टेंस are not है, तो फोर्स क्या लग रहा है? One upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Now when two stationary point charges are placed in given medium, तो क्या होगा? उन दोनों के बीच का फोर्स इतना हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या सोचना है कि फोर्स तो दोनों में मुझे सेम ही चाहिए, तो एप्सिलॉन नॉट से अगर एप्सिलॉन इंक्रीज होता है तो हमें क्या करना पड़ेगा? तो कि यहाँ पे जो डिस्टेंस था वैक्यूम में are not, उससे यहाँ पे आर क्या करना पड़ेगा? सोचिए सोचिए। तो कि दोनों का मुझे वैल्यू सेम चाहिए। फर्स्ट इक्वेशन में एप्सिलॉन नॉट से सेकंड इक्वेशन में जो एप्सिलॉन है वो इंक्रीज हो रहा है, यानी कि डिनोमिनेटर में सेकंड इक्वेशन में एप्सिलॉन इंक्रीज हो रहा है, तो फिर सेम रखने के लिए सेकंड इक्वेशन का डिनोमिनेटर जो उसमें आर आता है वो मुझे क्या करना पड़ेगा? डिक्रीज करना पड़ेगा। या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हो, ज़्यादा परेशानी की कुछ बात नहीं है, यहाँ पे कोई दिक्कत की दिक्कत है ही नहीं। जस्ट इक्वेट टू इक्वेशंस, दोनों को कंपेयर कीजिए आप। तो दोनों का अगर आप कंपेयर करते हो तो Q one Q two Q one Q two four pi cut हो जाता है। अब आपको क्या मिलेगा? R by R naught whole square is equal to epsilon naught upon epsilon, यानी कि one upon epsilon upon epsilon naught, यानी कि वन बाई के, यानी कि R by R naught whole square is equal to one by K. So R is equal to R zero, R is equal to R zero by root K. अब मैं पूछता हूँ आपको, डिस्टेंस इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ? तो आप सोच सकते हो कि के की वैल्यू तो ऑलवेज ग्रेटर देन वन ही रहेगी। के की वैल्यू अगर एक से ज़्यादा होती है तो डिनोमिनेटर एक से ज़्यादा ही मिलेगा, यानी कि जो वैल्यू आर है which is less than R zero आपको मिलेगी। यानी कि अगर सेम फोर्स आपको कैरी करना हो मीडियम में तो आपको डिस्टेंस डिक्रीज करना पड़ेगा। मैं आशा रखता हूँ कि ये आपको पक्का समझ में आ गया होगा, ये आपको समझना ही है। अब आज का मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, होमवर्क में आपको मैं क्या दे रहा हूँ, आपको पता है कि अगर Q1 and Q2 charges, if they are separated by distance r in vacuum, then force between them is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught Q1 Q2 divided by r square. और अगर they are separated by distance r in given medium, तो आपको मीडियम की परमिटिविटी वहाँ पे सब्सटीट्यूट करनी है। अब यहाँ पे क्या था, दोनों में सिंगल सिंगल मीडियम मैंने रखा हुआ था। अब आज का क्वेश्चन आपके लिए ये है, क्या क्वेश्चन है? Q1, आप फिगर में देखिए, Q1 and Q2, there are two charges, there are two point charges, they are separated by a distance R1 plus R2. तो यहाँ पे मैंने दो अलग-अलग मीडियम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए हैं। एक मीडियम की जिसकी लेंथ R1 है, दूसरा मीडियम जिसकी लेंथ R2 है, दोनों की परमिटिविटीज एप्सिलॉन 1 एप्सिलॉन 2 है और Dielectric constant capital K one and capital Q K, capital K two respectively है। अब आपको क्या फाइंड करना है, दोनों के बीच का फोर्स कितना है, find the magnitude of electric force between charges Q one and Q two. तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको ये समझाऊंगा भी, और दूसरा आपको एप्सिलॉन नॉट का <clears throat> डायमेंशनल फार्मूला भी आपको फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? Dimensional formula of epsilon naught. ये हमारा फर्स्ट आज का होमवर्क है। और दूसरा होमवर्क क्या है, तो क्या आपको फाइंड करना है force between Q one and Q two if they are separated by distance R one plus R two and two by two different medium. तो चलिए, ये आशा रखता हूँ कि आप सॉल्व करोगे ही। नेक्स्ट सेशन में आपको वेक्टर प्रिपेयर करके आना है और जो न्यूटन का वेक्टर फॉर्म में जो ग्रेविटेशनल का जो, अ, आपने लॉ पढ़ा था, gravitational law in vector form, वो भी आपको देखना है, क्योंकि आगे नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे Coulomb's law in vector form. तो नेक्स्ट लेक्चर हमारा शानदार लेक्चर है जो जान डालता है ये चैप्टर में न्यूमेरिकल्स के लिए। तो आप पक्का नेक्स्ट लेक्चर में के लिए आप रेडी हो जाओ, वेक्टर्स और जो मैंने बोला है वो सब आप प्रिपेयर कर लो। तो चलिए, गुड बाय, टेक केयर।